सब्सक्राइब कीजिए शब्द समराट न्यूज चैनल को और बेल आइकन को भी दबाईए लेटेस्ट न्यूज सबसे पहले देखने के लिए जीवानी नहीं हुई है वही खबर लगते ही उलहास नगर महनगर पाले का कर्मियों ने पूरी बिल्डिंग को खाली करवा लिया बता दे की शुक्रवार की रात 11 बजे यहां की कैम ख्रमांग 5 की भाटिया चौक परिसर में इस्थित स्वामी नारायन बिल्डिंग का तीसरे माले कसलाप दूसरे माले पर जागिरा इस दुरघटना में दो से तीन लोगों को मामूली चोटे आई है बता दे कि ये बिल्डिंग धोखादा एक बिल्डिंग की सूची में नहीं थी इस बिल्डिंग में 11 फ्लैट हैं और 1995 में बनाई गई थी खबर लगते ही उलहास नगर के भाजपा विधाय कुमार आयलानी भाजपा महास्चिव अमित वाद्वा स्थानी नगर सिव भारत राजवानी गंगोत्री घटना स्थल पर पहुँचे उयासजी नगर स्थानी नगश्ड़ में एच को ब起ते ही उलहास झाल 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 कि अधिया पाइब गिरा हुआ है अमा के यहां पे इंस्पेक्शन किये थे और बागी सब लोगों को यहां से हम निकाल दें शुरक्षत तरीके से और किसी का अभी हानी नहीं हुआ है किसी भी चीज का लेकिन यह अचानक से हुआ है अचानक से हुआ है आगसा जैसे पता चला तो हमारे लोग यहां पे तीम आकर इन लोगों को सेफली बाइर निकाल दें और इसको लॉक कर रहे हैं पुज इंजूरी हुआ है कि इंजूरी नहीं हो घुल लेवा है क्या इंसेडंश ए हुआ एक्सिदेंस ओ रधर का लीकिष्टि कर रहा है जो उनके कीमति सामान है वो निकाल रहे है और मेजर्डिन हो गई है कि पुरानी इमारत थी क्या दोखादाइक सेही में कि पुछ पाले हैं दोखादाइक का तो नहीं लग रहा है बाकी 96 की बनी हुई और कारपोशन के भी करमचार यह आ चुके हैं वार्ड ओफिसर और उनके बीट मुकादम अगर आये हैं मगर उनको ऐसा लग नहीं रहा है कि यह नोटिस होगर दिया हुआ जो खादाइक का करके कि पुरानी इमारत थे और कि परिवार इसमें इस वाकत दस फ्लैट है मगर आठ फैमिली रह रही थी जिस फ्लैट के ऊपर गिरा है वह फैमिली कुछी टाइम पहले बंबे शिप्ट ह मगर आज अच्छानक से आये मगर वह भी हॉल में बेटे थे दो इजन थे भगवान की दया से पुरी फैमिली सेफ है और बाकी के भी लोग सेफ हैं अभी है कि अच्छी चालू है सबका रेस की सामन जो है वह सब निकाल जाएं